नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त सतीश भालेराव। आप देख रहे हैं Megafoto Studio चैनल। पिछले एपिसोड में आपने देखा कि मेरा आवाज़ कुछ ठीक से नहीं आ रहा था। पहले भी मैंने 6D कैनन का बटन और मेनू के इंफॉर्मेशन के बारे में बता दिया हूँ। उसमें भी लगभग एक महीनों में डेढ़ हज़ार के ऊपर व्यूज़ गए हैं और लगभग 200 के ऊपर भी सब्सक्राइब भी हो गए हैं, सब्सक्राइबर भी। तो उसमें आवाज़ कुछ ठीक से नहीं आ रहा था और काफ़ी लंबा वीडियो था। तो आज मैं आपको शॉर्टकट में वीडियो बता दूंगा और वो भी स्टूडियो के लिए क्या सेटिंग रखना है या आउटडोर के लिए क्या सेटिंग रखना है, मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या है कैमरा की और जो आप रेगुलर यूज़ करने के लिए, मैं वो सब एक शॉर्टकट में बता दूंगा और अगले एपिसोड में एकदम डीप में बता दूंगा। चलिए शुरू करते हैं, डिस्प्ले पे आइए। तो दोस्तों मैं आपको पहले कैमरा रीसेट करके दिखाता हूँ, क्योंकि मैंने वो कुछ सेटिंग करके रखा हूँ, इसलिए मैं आपको पहले मेनू में जाता हूँ। मेनू का बटन प्रेस कीजिए। इसमें हार्ड रीसेट करके बताता हूँ आपको। पहले कौन सा भी कैमरा कैनन का रहे उसमें क्लियर ऑल कैमरा सेटिंग रहता है, उसमें ओके प्रेस करते हैं। ओके, और कुछ कस्टम सेटिंग किया रहता है वो भी आप क्लियर ऑल सेटिंग कर सकते हो। मैंने कुछ कस्टम पे सेव करता हूँ मैं वो भी। ओके, कैमरा की कंपनी की जो सेटिंग रहती है कैमरे की वो हो गई। ये देखिए, जैसे नया कैमरा आप रीसेट कर जाते हो वैसे ये मोल्ड है, शटर स्पीड है, एपर्चर है, इधर ऑटो आईएसओ है, खाली नीचे है exposure, composition, auto bracketing settings. ये आपको डीप में मैं आगे, अगले एपिसोड में बता दूंगा। ये flash composition, flash exposure composition है। इसमें जब सिर्फ आप ये फ्लैश ऊपर जो कैमरा का इनबिल्ट फ्लैश रहे या एक्सटर्नल फ्लैश रहेगा तो उसमें एक स्टॉप जब बढ़ाएंगे तो लाइट जो कैमरा ओरिजिनल देने वाला है उसमें एक स्टॉप ज़्यादा दे देगा या कम भी कर सकते हो। जो डार्क फोटो आता है तो उसमें लाइट बढ़ा दीजिए। सॉरी, ये डिस्प्ले रहता नहीं है ज़्यादा। हाँ, तो इसमें वायरलेस से ये भी दिया है, वाईफाई दिया है, मोबाइल से आप कनेक्ट कर सकते हो। इधर पिक्चर स्टाइल है, यहाँ पर ऑटो पिक्चर स्टाइल है, तो इसको मैं स्टैंडर्ड करता हूँ पहले। यहाँ पर वाइट बैलेंस है, यहाँ पर कस्टम वाइट बैलेंस आप कलर सिलेक्ट करके रख सकते हो। यहाँ पे डी लाइट ऑप्शन है, सॉरी कैनन में है वो डी लाइट, इसमें ऑटो लाइट ऑप्टिमाइजेशन है।
तो ये ऑफ रखिए, या आपको थोड़ा सा ब्राइट चाहिए तो वो स्टैंडर्ड पे रखिए। और ये कुछ कस्टम कैमरा के बटन के जो अंदर के जो बटन है उसकी सेटिंग है। ये शटर शटर बटन है, उसमें कुछ आप मीटरिंग का बटन लगा सकते हो और पीछे का ये ये बटन दिया हुआ है, इसमें भी आप फोकस कर सकते हो। मैं बताता हूँ आपको ठीक से। ये देखिए, ये ऑन बटन है, इसमें आप बटन से पीछे वाला बटन है ए एफ का, उसमें फोकस कर सकते हो। नीचे का स्टार्ट बटन है, ये फोकस लॉक कर दे, देता है। ये नीचे का आगे वाला डेप्थ ऑफ फील्ड का बटन है, यहाँ पर दिया हुआ है, इमेज दिया हुआ है। इसमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ में इमेज अपना कितना स्टिल है एकदम एक लेवल में, वो इसमें समझ जाता है। लेकिन मुझे वो कोई ज़रूरत नहीं रहता है, वो फास्ट अपन कभी भी फोटो खींचते तो उसमें क्या रखना है, हाँ तो ये जो डेप्थ ऑफ फील्ड का बटन है वो मैं लगभग इधर सर्वो पे रखता हूँ। डेप्थ ऑफ फील्ड का बटन चेंज करके वन शॉट पे रखता हूँ। वन शॉट ऐसा है कि स्टिल फोटो निकालने के लिए, आई ऑफ सर्वो है वो फास्ट गति के फोटो निकालने के लिए, कोई भी सिचुएशन हिल जाती है तो उसमें रखने के लिए। तो वो बटन आगे से ऐसा प्रेस करता हूँ, फटाक दिशी बटन दबा देता हूँ, तो वो अच्छा रहता है, सबसे बेटर है। हाँ ओके, तो आगे लेंस का ये बटन दिया हो, बड़े बड़े जब लेंस लगे लगाएंगे तो उसमें जो बटन रहता है। तो इधर ये सेट का बटन रहता है, फ्लैश कंपोजिशंस का, तो उसमें बीच का बटन दबा देंगे तो डायरेक्ट अपने आप फ्लैश पे जाएगा, आप एक्सपोजर कम ज़्यादा कर सकते हो। ये मेन डायल हुई है, शटर स्पीड की मेन डायल है, उसमें टीवी पे शटर पर सॉरी हाँ शटर प्रायोरिटी मोड पे वो इस्तेमाल कर सकते हो। अपर्चर प्रायोरिटी मोड है, इसमें पीछे के रिंग जब तुम वन थर्ड पे घुमाओगे तो एक्सपोजर कम ज़्यादा कर सकते हो, बड़ा भी सकते हो, कम भी कर सकते हो। ये साइड का जो बटन है ब्रैकेटिंग्स, उसमें फोकस पॉइंट का ऑफ रहता है कैमरा में, वो ऑन रखे फंक्शन की से वो फोकस पॉइंट सिलेक्ट होने को आपको मदद करेगा। तो ये हो गई मल्टी मल्टी सेटिंग्स। तो चलिए अभी डिस्प्ले पे चलते, मेनू में चलते, मेनू की सेटिंग आपको मैं समझा देता हूँ। तो ये इमेज क्वालिटी है, इमेज क्वालिटी में उसमें दो फंक्शन है, रॉ फोटो है, जेपीजी फोटो है। एट ए टाइम अपन ऊपर के मेन डायल जब घुमाएंगे तो रॉ पे आ जाता है, नीचे वाली जो साइज है वो लार्ज रखी है, क्योंकि जो कैमरा जो मेगापिक्सल रहते हैं five thousand four hundred seventy two into three thousand six six hundred forty eight, तो ये काउंट करेंगे तो लगभग अपना कैमरा है जो अठारह या उन्नीस पिक्सल का है 6D कैमरा, तो उसमें वो काउंट होता है। तो वो कैसे होता है, आ, दस लाख मेगापिक्सल का दस लाख पिक्सल के एक मेगापिक्सल होता है। तो उसमें जो इमेज साइज है वो लगभग उन्नीस या बीस पिक्सल का कैमरा है, तो वो साइज होती है। जब नीचे की साइज तुम कम करोगे तो ऊपर साइज कम हो जाता है, तो मेगापिक्सल कम हो जाती है। इमेज में जो आने वाली जो क्वालिटी है वो कम कम होती चली जाएगी, ठीक है। तो इसमें कम मत रखिए, लार्ज पे रखिए, तो काफ़ी इमेज आपकी बेटर आ जाएगी। तो ये बीपी, जब तुम्हारा कैमरा फोकस हो जाता है, शटर प्रायोरिटी का बटन दबाते हो हाफ में, तो उसमें वार्निंग मिल जाती है, आप के माइंड में पता चलता है कि फोकस हो गया है। तो जब फोकस हो जाएंगे दूसरे क्लिक पे फोटो सही आ जाता है। ये release shutter without card setting इसे, तो क्या होता है इसमें आ, कार्ड नहीं भी रहेंगे तो भी फोटो निकाला जाता है, सिर्फ कैमरा फायर कर देता है, लेकिन कैमरा फोटो सेव नहीं होता है कैमरे में, इसलिए इसको ऑफ रखिए, डिसेबल करके। तो जब कार्ड रहेंगे तो ये कैमरा का शटर बटन चले जाएगा। इमेज रिव्यू है, फोटो खींचने के बाद दो सेकंड के बाद आपको डिस्प्ले पे इमेज दिखाई देती है। लेंस एबरेशन करेक्शन, तो इसमें क्या रहता है कि इमेज में आ, वो मैं आपको अगले एपिसोड में बता दूंगा। इमेज में वो सेंटर की इमेज रहती है, इमेज में तीन भाग कीजिए, सेंटर वाली, मीडियम वाली और कॉर्नर वाली। उसमें जो कॉर्नर लाइनिंग है उसमें प्रीमियम लिम, लिमियोस आ जाते हैं, लेंस करेक्शन एबरेशन, उसमें साइड साइड में रेड ग्रीन लाइनिंग आ जाती है, तो उसको कंट्रोल कर देता है, वो अनेबल रखिए वो तो। आ, ये भी आ, ये देखिए क्रोमेटिक एबरेशन सेटिंग एनेबल है, ठीक है। तो एक्सटर्नल स्पीड लाइट कंट्रोल है, इसमें एक्सटर्नल तुम टीटीएल फ्लैश यूज़ करोगे तो इसमें ये सेटिंग आपकी ऑन हो जाएगी, उसमें आ, कर सकते हो। आ, ये टीटीएल मीटरिंग एवरेज पे ऑटोमेटिक एवरेज निकल जाता है और उसमें एवरेज पे रखिए। एवरेज निकालने के बाद आपका फोटो पे लाइट एकदम करेक्ट मिल जाती है, ना ओवर हो जाएगी ना अंडर हो जाएगी। फ्लैश शटर स्पीड, ये 6D का कैमरा का फ्लैश फ्लैश शटर स्पीड 180 का है। 180 के ऊपर जाएंगे शटर स्पीड लेके तो हाफ शटर गिरता है, तो इसलिए वो ऑटो पे 160 पे 180 पे सिलेक्ट रहता है ऑटो पे। फंक्शन फ्लैश फंक्शन सेटिंग्स, ये फ्लैश टीटीएल जब लगाएंगे तो वो ऑन हो जाएगी। मैं वो अगले एपिसोड में बता दूंगा आपको। फ्लैश है मेरे पास उसमें, ये भी वैसा है। इसमें क्लियर ऑल सेटिंग कर सकते हो, आपका कोई सेटिंग ख़राब हो गया वो फ्लैश का सिर्फ, तो इसमें क्लियर ऑल सेटिंग में जाके तुम ऐसे क्लियर भी कर सकते हो। ओके, वो लगाने के बाद आ, हो जाएगी फ्लैश लगाने के बाद। ये मिरर लॉकअप है, मिरर लॉकअप पे क्या हो जाता है, मिरर लॉक करेंगे तो इमेज बहुत ज़्यादा शार्प आती है, लेकिन कुछ सेकंड के लिए, कुछ देर के लिए वो शटर एकदम लॉक हो जाता है, इसमें उसमें ऑफ मत रखिए।
तो ये डिस्प्ले भी आया था, डिस्प्ले भी बताया था आपको। एक्सपोजर कॉम्बिनेशन ऑटो ब्रैकेटिंग्स किए, उसमें जब इधर मेन डायल घुमाएंगे, आ, अभी नहीं चल रहा है आ, क्योंकि डिस्प्ले लगा है शायद, हाँ चल गया। तो ये देखिए आगे वाली जब मेन डायल घुमाएंगे तो ये साइड साइड में वन स्टॉप में, वन थर्ड में, वन बाई वन में, वन बाई टू में, वन बाई थर्ड में घूम जाता है। तो इसमें क्या होता है, पहला फोटो डार्क आ जाएगा है, जो अपना एक्सपोजर अपने कैमरा में जो सेट किया है उसमें पहला फोटो वन स्टॉप अपने आप अंडर आ जाएगा, दूसरा वाला फोटो करेक्ट एक्सपोजर पे आ जाएगा, तीसरा वाला फोटो एक स्टॉप ओवर आ जाएगा। तो वैसे वन थर्ड में आपको मालूम रहता है कि वन थर्ड क्या है, वन बाई थर्ड जब तीन रिंग घुमाएंगे तो वन थर्ड हो जाता है, वन टू थ्री। ये देखिए अभी टू स्टॉप हो गया, पहला फोटो टू स्टॉप का अंडर आ जाएगा, दूसरा फोटो करेक्ट एक्सपोजर पे जीरो पे आ जाएगा, तीसरा वाला फोटो दो स्टॉप पे अंडर आ जाएगा। तो ये करने की आपको चेकिंग करना है एक्सपोजर सही है कि गलत है, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लगभग आप प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो तो इसका इस्तेमाल मत कीजिए, जीरो पे रखिए। नीचे है आईएसओ स्पीड सेटिंग, तो इसमें आप आ, आपके ऑटो पे जब फोटो निकालते हो आपको लो लाइट परफॉर्मेंस में अच्छा आईएसओ चाहिए या लगभग सोलह सौ तक, तो उसमें ऑटो मत रखिए। पहले वाला कैमरा में जो आईएसओ सेट करेंगे वो लगभग स्टार्टिंग सौ से। शटर स्पीड रेंज, सॉरी हाँ आईएसओ स्पीड रेंज है, तो आ, इधर मैक्सिमम इतना आईएसओ की ज़रूरत नहीं थी। कोई भी एकदम लो लाइट पर फोटो रहेंगे तो ट्राइपॉड यूज़ कर दिए, लेकिन ज़्यादा आईएसओ रखेंगे तो वो नॉइजी इमेज आ जाती है, इसलिए मैं इसको लगभग बत्तीस सौ के अंदर रख देता हूँ। अगर मेरे पास अच्छी सी लेंस है तो मैं उसको सोलह से के अंदर भी रख सकता हूँ ISO. Auto ISO range, automatic ISO आपका सौ से बारह हज़ार आठ सौ तक चला जाएगा ऑटो मोड पे, वो ठीक है। मैक्सिमम शटर स्पीड तुम कितना रखना चाहते हो, अगर आपने ढाई सौ पे रखा तो स्पीड वाला वो अपने आप चार हज़ार तक शटर स्पीड चला जाएगा। उसके कुछ रूल्स है वो मैं बाद में बता दूंगा आपको। वापस मेनू, ये तो आपको बता दिया, auto light optimization, white balance. हाँ वाइट बैलेंस में ऑटो वाइट बैलेंस का इस्तेमाल कीजिए, लेकिन वो 99% तक सही आ जाता है। लेकिन आप प्रॉपरली वाइट बैलेंस निकलना चाहते हो या कोई भी सनलाइट है, डे लाइट है या आ, अंदर कोई स्नैप लाइट है तो उसमें customise white balance select कर लीजिए। तो इसमें डे लाइट का है, शेड का है, कावड़ी है, टंगस्टन है, वाइट फंक्शन लाइट है, फ्लैश लाइट है, कस्टम सेटिंग है। तो इसका केल्विन का इस्तेमाल कीजिए। तो केल्विन वाइट बैलेंस कैसे सेट कर देते हैं मैं आपको कुछ फोटोशॉप में भी बता चुका हूँ और इसमें भी बाद में बता दूंगा। Custom white balance, custom white balance select करने का भी इसमें हो सकता है। वाइट बैलेंस स्पेस इसमें कलर कर सकते हैं। Colour space S R G B का रखिए, क्योंकि colour add of R G B है और एस आर जी बी, इसमें एस आर जी बी रखिए। इसमें पिक्चर स्टाइल है, पिक्चर स्टाइल में एकदम स्टैंडर्ड ही रखिए, क्योंकि स्टैंडर्ड पे फोटो एकदम बेटर आ जाता है। अगर आपको ज़्यादा जानकारी नहीं तो स्टैंडर्ड पे रखिए, या पोर्ट्रेट पे, लैंडस्केप है, न्यूट्रल है, फेथफुल है, बहुत सारे पे। और इसमें एडिट भी कर सकते हैं। इसमें इधर दिया है इंफॉर्मेशन डिटेल सेट, तो इंफॉर्मेशन का बटन जब सिलेक्ट करोगे तो आगे उसके अंदर की सेटिंग आ जाएगी। शार्पनेस आप बढ़ा सकते हैं मेन डायल से आगे वाले। वापस दिया हुआ है डिफॉल्ट सेट, वापस इंफॉर्मेशन का बटन प्रेस करना। आ, अभी डिस्प्ले पे नहीं जा रहा है, लेकिन इंफॉर्मेशन के बटन पे आप शार्पनेस बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। वो वीडियो शूटिंग की सेटिंग के लिए वो सही रहता है, शार्पनेस कम करना पड़ता है उसको। तो लॉन्ग एक्सपोजर नॉइज रिडक्शन है, उसको ऑफ रखिए। हाई आईएसओ रेंज है, highlight tone priority off, boost off, multiply exposure, वो मल्टीप्लाई दो तीन फोटो एक साथ में काउंट करके वो फोटो सेव हो जाता है, जैसे एच डी आर हो जाता है तो उसका डिसेबल रखिए। लाइव व्यू शॉट शूट है, उसमें अनेबल लाइव में इधर का जो लाइव बटन रहता है उसमें भी फोटो खींच सकते हो, तो लाइव में दिया हुआ। ए एफ मल्टीप्लेक्स, इसमें ऑटो फोकसिंग लाइव पे कर सकते हैं। डिस्प्ले ग्रिड डिस्प्ले है, तो ग्रिड पे ये ऐसी ग्रिड आ जाती है, आपको पता ही है, डिस्प्ले पे ही ग्रिड आ जाती है। आ, इसमें रेटिंग, इसमें इमेज साइज है, पिक्चर साइज तुम कम सर वीडियो के लिए पिक्चर साइज है, इसमें जो फुल एच डी वगैरह रहता है वो तो। एक्सपोजर सोलोमेशंस वो कुछ ज़्यादा पता नहीं है। Select live shoot one mode, metering timer, एक्सपोजर सेट करने के लिए मीटरिंग टाइमिंग जो रहता है वो 16 सेकंड के अंदर मीटरिंग चेंज हो जाएगा। लगभग 10-20 सेकंड के अंदर वो मीटर चेंज हो जाता है आगे का सिचुएशन का अपना एक्सपोजर। तो इसमें आगे चलते प्रोडक्ट इमेज, इसमें ऑल इमेज इनफॉर इनफॉर फोल्डर है, इनफॉरवर्ड टू ऑल इमेज, इसमें फोल्डर दिखाई देते हैं, आप कौन से फोल्डर में जाना चाहते हो। ऑल इमेज में इसमें भी लॉक दिया हुआ है, कौन सा लॉक निकलना है कौन सा नहीं। Card image, product all card, ये कुछ ज़रूरत नहीं है। इसमें रोटेट इमेज, रोटेट करना चाहते हो तो रोटेट भी कर सकते हो, लेकिन ऐसे करने की ज़रूरत नहीं। इधर रॉ इमेज प्रोसेसिंग है, अंदर से अंदर आपके पास कोई बड़ा सॉफ्टवेयर नहीं हो, आपने रॉ पे इमेज निकाला तो इसमें रॉ की इमेजेस अंदर से आप कन्वर्ट कर सकते हो और वो जेपीजी में इधर दिया हुआ है रॉ प्लस जेपीजी, आप इसमें एडिटिंग करोगे तो अंदर की इमेज जेपीजी में सेव हो जाएगी और वो ऐसे भी एडिट कर सकते हो। आगे चलते रे साइज है, रे टीचिंग है, स्लाइड शो है, कैमरे के अंदर का स्लाइड शो होता है। इमेज जाम से इसमें लगभग 10-10 इमेज से मेन डायल से आपका इमेज आगे आगे बढ़ जाएगा, तो इसमें वन रखिए, मेन डायल से आप फोटो चेक कर सकते हो, पीछे से भी बटन है आगे से भी बटन है, ठीक है। हाईलाइट्स आर्ट है, इसमें जब अपना फोटो डिस्प्ले ऐसा व्यू करते हैं, सॉरी प्ले करते हैं, तो इसमें इंफॉर्मेशन का बटन दबा देते हैं तो इसमें हाईलाइट प्रायोरिटी, फोटो ओवर हो गया है तो वो पता चलता है, अगर आपका फोटो सही है तो सही पता चलता है कुछ आपको डिस्प्ले के बारे में। इधर ये पॉइंट डिस्प्ले है, मतलब कि फोकस पॉइंट, जब फोटो पे जब आप, मैं आपको ये अनेबल करके दिखाता हूँ प्ले का फोटो, इसमें जो फोकसिंग किया हुआ है आपके डिस्प्ले पे पता चलेगा, जहाँ भी फोकस किया है वहाँ एक पॉइंट आ जाएगा, वो फोकस पॉइंट के लिए दिया हुआ है। इसके display play back grid off के डिस्प्ले के आने के बाद अपना फोटो ग्राइड पे दिखाता है। हिस्टोग्राम डिस्प्ले, हिस्टोग्राम पता चलता है, ब्राइट कौन सा है ब्राइटनेस, इसमें आरजीबी तीन कलर आ जाएंगे, हिस्टोग्राम आपको तीन कलर में दिखाई देगा आरजीबी में। मूवी डिस्प्ले सेंटर से उसको टाइमिंग में वो पता चलेगा। मल्टीप्लाई फंक्शन है वो भी। सिलेक्ट फोल्डर, यहाँ पे आप अलग अलग प्रकार के फोल्डर बना सकते हो कार्ड में, क्रिएट ऑफ फोल्डर नाम दे सकते हो कौन से फंक्शन का है वो। फाइल नंबरिंग कंटिन्यू, जब फोटो कुछ डिलीट रहता है तो डिलीट होने के बाद अपने आप कंटिन्यू हो जाता है। ऑटो रिसेट है, ऑटो रिसेट में आगने वाला आपका फोटो गलत हो गया वो डिलीट करने के बाद वो ऑटो रिसेट पे वही नंबर पे फोटो होता है। और मैनुअल रिसेट है।
इधर ऑटो रोटेट है, ऑटो रोटेट इमेज ऐसे खड़े करेंगे डिस्प्ले पे तो आपको फुल डिस्प्ले दिखाई देंगी, उसमें ऑन रखें वो सही रहेगा। कार्ड फॉर्मेट है, मेमोरी कार्ड इसमें फॉर्मेट कर सकते हैं। आगे चलते, ऑटो पावर ऑफ वन मिनट के आगे डिस्प्ले ऑन नहीं रहेगा। जब तुम वीडियो शूट करना चाहते हो डीएसएलआर पे तो उस पर ऑफ रखिए, डिस्प्ले आपने कंटिन्यू चालू रहेगा। डिसेबल रखिए तो डिस्प्ले कंटिन्यू चालू रहेगा या वन मिनट में डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा। एलईडी ब्राइटनेस है, यहाँ पे आप कम ज़्यादा कर सकते हो brightness. LED off button function rename date वगैरह अपना इधर दिल्ली का कर लीजिए। लैंग्वेज है, लैंग्वेज आप कौन सा इस्तेमाल करने हैं। जीपीएस है यहाँ पर। वीडियो सिस्टम पाल रखे आप इंडिया में है तो, और दूसरी जगह पे जैसे कि अमेरिका, थाईलैंड वगैरह दूसरे देश में वो इन एन टी एस सी का यूज़ हो जाता है। फीचर गाइड है, फीचर गाइड गाइड फीचर आपको आगे में दिखाई देंगे। इंफॉर्मेशन बटन, डिस्प्ले पे जो इंफॉर्मेशन रहती है वो पता चलेगी। आप नहीं चाहते हो तो उसको ऑफ भी कर सकते हो, लेकिन इधर इमेज अपने सही एकदम करेक्ट एंगल पे हो गया तो ये लाइनिंग ग्रीन हो जाती है, एक लेवल पे फोटो दिखाई देता है। तो ये डिस्प्ले पे इंफॉर्मेशन का बटन दबाएंगे तो दिखाई देगा। ये डिस्प्ले के आपने पूरा डिस्प्ले यहाँ पर पता चलता है। ओके, वाईफाई सेटिंग है, वाईफाई ऑन करके आप जैसे कंप्यूटर पे या मोबाइल पे देखना चाहते हो उसका ऐप लीजिए, उसमें वाईफाई की सेटिंग ऑन हो जाएगी। सेंसर क्लीनिंग, आपको ज़्यादा जानकारी नहीं तो सेंसर क्लीनिंग मत कीजिए। इधर बैटर बैटरी इंफॉर्मेशन है, अपनी बैटरी कितनी चार्ज होती है वो पता चलता है। फंक्शन लॉन डिस्प्ले, सॉरी मुझे कुछ ज़्यादा पढ़ना लिखना नहीं आता है, मैं कुछ गलत बोल देता हूँ। कस्टम शूटिंग्स मोड है, यहाँ पर आप अलग तरह के सेटिंग कस्टमाइज पे सेव कर सकते हो, आउटडोर के लिए या वीडियो के लिए, तो वैसे कस्टम पे सेव कर सकते हो। Register setting, clear all camera वो तो मैंने बता दिया। कॉपीराइट इंफॉर्मेशन, वो आप डिस्प्ले पे कैमरे के कुछ नाम रखना चाहते हो, अपना नाम, कॉन्टैक्ट नंबर जो रखना चाहते हो वो इसमें हो जाता है। ये देखिए मैंने मेरा नाम लिखे रखा हूँ, मोबाइल नंबर लिखा हूँ। जब इमेज किसी के भी डिस्प्ले पे चली जाएगी तो उसमें मेरी इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि इमेज कौन से कैमरे के किसी ने खींचा हुआ है, उसका इंफॉर्मेशन आ जाता है। तो ये भी आप कर सकते हो। इधर कैमरे का अपडेट सॉफ्टवेयर जब डालना चाहते हो, जैसे कि आ, वो है, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। हाँ, फंक्शन एक्सपोजर, इसमें कुछ सेटिंग आप चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो, लेकिन इसके कोई ज़रूरत नहीं है। वन थर्ड में ये चला जाता है, आप लोगों को पता रहता है, मैं वो आप सबको बता दूंगा अगले एपिसोड में। वन बाय वन स्टॉप में आगे फोकसिंग का है, ये तो सेटिंग डीप में बता दूंगा आपको। ओके, यहाँ पर है रिलीज शटर विदाउट कार्ड, ये तो आपने बंद किया था। और इधर menu setting आपकी है, जो आपने अभी जो कुछ सेटिंग करके रखा हो टोटल कैमरे की, तो एक माई माई menu setting में रजिस्टर कर सकते हो। वापस कोई भी मोड यूज़ किया तो अपनी सेटिंग वहाँ पे सेव रहती है। तो चलो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो ज़रूर लाइक करना और सब्सक्राइब करना।